नोर्मल भेल तो आप खाते ही रहते हैं लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे चाइनीज भेल और इस भेल को खाने के लिए शाम को पूरा सूरत आ जाता है इतनी ज़्यादा पसंद है सूरत में लोगों को तो वीडियो को पूरा एंट तप देखेगा गाईज मज़ा आ जाए और उसके ओपर डेर सारा अहरा धनी आ चुका है यह मसाला है आपका इसा खुदी पनागा लाते हो अब इसके अंदर जाएगा नीम्बू कितने साल उसे बना रहे हो आप यह 10-12 साल उसे बना रहे हो और अब यह सारी चीज देखिए बढ़िया तरीके से मिक्स की जाएंग प्राइस कितना रहता है अपना एक भेल का बीस रूपर रहता है और शाम को लगा तो अपना अब यह के डाला है यह लाल मिर्ची यह पीसी हुई तो काफी चट पड़ा होने वाला है गाइस और यह टमेटो केचप अब और यह इसके अंदर जाली जारी है भेल और यह सेव डाली जा रही है इसके अंदर मोटे वाली और अब यह सारी चीजें फिर से मिलाई जाएंगी और यह पूरा भगोना भरा हुआ था पांच मिनट के अंदर खाली हुआ है तो लोगों को बहुत पसंदे है चाइनीज बेल यहां पर है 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 हम अब यह तयार है और अब चाइनीज बेल तयार हो चुकिए और आप खुद देख सकते हैं बन के बाद में तयार हुए है जितनी बन ही है इतने के कस्टमर्स पहले आ चुके हैं तो तो यह समझनीज होगा गूर सब्सक्राइक करने के लिए वह को ब्ली पास उल्सिंपल लेकिन इतना बनता है हाथ वाथ बिग जाता है सारा तो देखते हैं कि इतनी क्यों पसंदें लोगों को सबसे होट सेलिंग आइटम उनिके होते हैं मोमो जो स्पिंग रोल हो या फिर यह चाइनीज भेल हो जो बहुत ही बढ़ी हुई है बहुत बढ़ी है तीका टेस्ट ले रही है प्राइस के वाल 20 रुपे है पोर्शन भी ओके है तो शामगेडा है में आपको चटपटा खाने का दिल कर रहा है तो बहुत ही बढ़िया चीज है क्रंची ठीकी चटपटी और के वाल 20 रुपे के अंदर बहुत ही बढ़िया तो मुझे तो है चाइनीज भेल बहुत पसंद आई अगर आपको वीडियो प समझा देता हूं वेजा क्या अटर्स पड़ेगा अपना प्राइम मार्केट अनल मेल रोड शुरज